नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं Hardeep Nain आप सभी का स्वागत करता हूं। आप सभी से दो मिनट चाहता हूं। दोस्तों, आज का दिन विश्व भर में fathersday के रूप में मनाया जाता है। इसकी शुरुआत अमेरिका से 1910 में हुई थी। दोस्तों, मेरे पिता के संघर्षों को देखते हुए मेरे दिमाग में कुछ पंक्तियां आईं। जब मैंने उन पंक्तियों को क्रमबद्ध किया तो एक कविता बनकर तैयार हुई। उस कविता को मैं आज आपके सामने रखना चाहता हूं और मेरे पिताजी को डेडिकेट करना चाहता हूं। दोस्तों, पिता एक शब्द नहीं है, बहुत बड़ी जिम्मेवारी है। हमारे सबसे प्राचीनतम वेद ऋग्वेद में पिता शब्द का उल्लेख 335 बार किया गया है। दोस्तों, इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पिता का हमारे जीवन में कितना महत्व है। तो दोस्तों, चलिए कविता स्टार्ट करते हैं। खुद की इच्छाओं के अंत से, खुद की इच्छाओं के अंत से औलाद के सपनों का आरंभ ही है पिता। खुद की इच्छाओं के अंत से औलाद के सपनों का आरंभ ही है पिता। पिता सिर्फ एक शब्द नहीं, पूरा संसार होता है। पिता सिर्फ एक शब्द नहीं, पूरा संसार होता है। हमें मिलने वाली कामयाबी का वही तो हकदार होता है। दोस्तों, हमें मिलने वाली कामयाबी का वही तो हकदार होता है। उंगली पकड़कर चलना सिखाते हैं, उंगली पकड़कर चलना सिखाते हैं, तभी तो पिता कहलाते हैं। खुद पैदल, खुद पैदल और हमें कंधों पर बिठाकर घुमाते हैं, तभी तो पिता कहलाते हैं। हमें नए कपड़े, हमें नए कपड़े और खुद वालों को सीकर काम चलाते हैं, तभी तो पिता कहलाते हैं। अपने दर्दों को छिपाकर, अपने दर्दों को छिपाकर हमारे चेहरे पर हंसी लाते हैं, तभी तो पिता कहलाते हैं। कई बार भूखे रहकर, कई बार भूखे रहकर हमें पेट भर खिलाते हैं, तभी तो पिता कहलाते हैं। खुद साइकिल चलाते हैं, खुद तो साइकिल चलाते हैं, हमें गाड़ी लेने के लायक बनाते हैं, तभी तो पिता कहलाते हैं। खुद के सपनों को भुलाकर, खुद के सपनों को भुलाकर हमारे सपनों को पंख लगाते हैं, तभी तो पिता कहलाते हैं। हमारी समस्या को सुलझाते हैं, हमारी हर समस्या को सुलझाते हैं, पर खुद की समस्या कभी नहीं बताते हैं, तभी तो पिता कहलाते हैं। उम्र भर धूप में जलकर, उम्र भर धूप में जलकर हमें छांव दे जाते हैं, तभी तो पिता कहलाते हैं, तभी तो पिता कहलाते हैं। धन्यवाद दोस्तों आप सभी का। आप सभी को happy Father's Day. Take care दोस्तों, गुड बाय।